बज रंगी बज रंगी बज रंगी बज रंगी बज रंगी 20 साल बाद देखो गुब पिक्निक के फोटो कितने मस्ता आये हैं क्या शानदार पिक्निक थी वह भई वह पिक्निक में तो मज़ा आगया रहाइ जिफ जिफ यहाइ अरे मचो अरे तुम कौन हो अरे में को बेड़ो तुम कौन हो यह क्या हुआ यह क्या हो गया आप अजानक इतने ज्यादा उमर के कैसे दिखने लेगी बेहन जी पता नहीं क्या हुआ प्लेन में जिससे मेरी उम्र पड़ गई यह बिसनेस मेरा है छोड़ो मुझे छोड़ो मैं तोता राम हूँ यह तो हमारे बहुत से भी बड़ा वला चीटर है इतनी उम्र हो गई फिर भी इनकी लालज गई नहीं उनकी आवाज निकाल रहा है जीजा जी को क्या लगा मैंने पहचाला नहीं सोते सोते पहचान तो लिया पर पहचान दिखाऊंगा नहीं निकाले नहीं नहीं तुम लोग गलत कर रहे हो अच्छा हुआ जीजा जी की उमर बढ़ गई वाह क्या मज़ेदार कुरसी है और जीजा जी का सारा बिस्नस भी मेरा अब मैं हूँ वोस्त है क्या हूँ नहीं इस पिकनिक ने तो सब गडबर कर दिया मैं विनोधी हूँ दे है तुम लोग कीता और विनोध नहीं हो सकते वह जो लोग काफी यंग है ठीको वो ही आगे नहीं बढ़ीगा यह क्या कर रहे हो मुजें तो कहीजों मेरे बच्चे मां पापा अप वह यह ज्या हो गया आपको अंकुष मेरे बच्चे हम्ने हमें prayer है यह क्या हो गया आ आप लोग की उम्र इतनी जादा क्यों लगने लगी पता नहीं बेटा फॉरेंग से लोटते भक्त आकाश में अचानक से हमारा विमान थोड़ी देर के लिए भटक गया और जब हम लोटे तो अचानक से हम सब की उम्र बीस-पचिस साल जादा लगने लगी ऐसा भी होता है क् अरे सर माल लीजिए ना मैं वही पाइलेट हूँ जहाज में सब उलट-पुलट होने की वज़े से हमारी सब की उमर बढ़ गई सर प्लीज मेरा विश्वास कीजिए ओ जी बिल्कुल नहीं ओ जी यह आप हो ही नहीं सकते अब क्या करूँ कैसे विश्वास दिलाओं आपको अरे ये सब बच्पना छोड़ दो भूल गए क्या आपकी उमर हो गई है मगर ये ऐसा कैसे हो गया ऐसा तो कभी नहीं सुना मजरंगी कि किसी की उमर अचानक से 20 साल जादा हो जाए लेकिन हुआ तो सब के साथ ऐसा ही ना यही तो आश्चर्य की बात है मा पापा भी यही कह रहे है और प्लेन का कंट्रोलर स्टाफ भी यही दोहरा रहा है कि प्लेन आसमान में सिर्फ पांच मिनिट के लिए भटका था लेकिन अब इन सब को वापस सही उम्रा में लाने का क कुछ उनके साथ साथ और भी बहुत सारे लोग है अच्छा हुआ गडेशा की नुम आ गए अब बताओ इस अजीब संकट से निप्टेंगे कैसे जैसे फसे थे करूती दर्शक यंद्रो यहां इस दूम केतू के चुमबक्यक शेत्र में ठीच कर चला गया था और इसी के साथ किसे बीचली आकाश गंगा में पहुँच गया था जिससे लोगों की एच अचनक बढ़ गई पर गायब तो प्लेन कुछपल के लिए ही हुआ था अलग-अल में समय का चक्र अलग-अलग रहता है इसलिए उतने ही पल में लोगों पर सालों का प्रभाव पढ़ गया तो आप करना क्या है हमें फिर से सब को प्लेन में भरकर उसी धूम-केतु का उल्टा चक्र लगाते हुए अंतरिक्ष के उसी क्षेत्र में ले जाना होगा लेकिन वो धूम-केतु कहां मिलेगा कही तो अंतरिक्ष में मिलेगा ही ना तुम लोगों को लेकर आओ मैं धूम-केतु को धूम-कर लाता हुए यह अंतरिक्ष के उल्टा चकर का बहाना है हमको बुद्धू बना रहे हो अंकुष उम्रे को एक खोया हुआ बैग है जो वापिस मिल जाएगा एक बार अंतरिक्ष में भढ़के तो बीस साल बड़े हो गए तो बारा जाएंगे तो हम लोग शायद लात कर ही ना अगर आपको अपने बेटे पर इतना ही भरोसा है ना तो आप लोग ही चले जाएए समझ नहीं आरा कि ये धूम के तु गया तो गया कहां आपको क्या लगता है कि हमारी उम्रे लौट करा पाएगी अता नहीं पर हमारे बेटे को भरोसा है तो हमें भी है अरे तुता अंकल अब इनको कैसे पकड़ी गनिशा ये तो बस में भाग रही है कोई बात नहीं जाए चाहे जहां पहुचेंगे वही जहां इन्हें पहुचना चाहिए ये बस प्लेन कैसे बन गई हाँ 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 लेकिन गनेशा ये प्लेन अंतरिक्ष में कैसे रह पाएगा इसके लिए मेरे पास है अवकाश नहीं अंत्रा नहीं अंत्रा दोके दोके ये खे जाँ हुच हाँ हो ओकाश स्थान परिवर्टन यंद्रो लो यह रहा धूम के तू लिकिन धूम के तू है कहाँ बिना धूम के तू के इन लोगों के ठीक होने का कोई उपाय नहीं बड़ी मुश्किल से तो हम लोग प्लेन के यातरियों को लेकर आप आए है अगर ये लोग ठीक नहीं हुए तो क्या होगा निराश मत हो अंकोष ऐसी कोई समस्या नहीं होती जिसका समाधान नहीं हो हाँ याद आया मैंने साइन्स के क्लास में पड़ा था दुनिया में कुछ भी नश्क नहीं होता जीजे सिर्फ अपना रूप बदल लेती है वाह ये तो शांदार बात याद दिलाई तुमने धूमके तु भी बिखर कर अंतरिक्ष में अद्रश्य हो गया है मैं अभी तुम्हें संग्रा चक्रम देता हूँ उसे ले जाकर धूमके के सारे टुकडों को इकठा कर लो संग्रा चक्रम ये अंत्रा ये क्या हो रहा है बजुरंगी ये धरती क्यों किसी चली आ रही है ये धूमके तु का आकार बढ़ने से हुआ लगता है धूमके तु आनंतकाल से जब से विखरा था तब से लेकर आज तक कर सारा हिस्सा संग्रा चक्रम ने खटा कर लिया है गरून पंक बजुरंगी तु प्रित्वी को संभालो मैं तब तक प्लेन धूमके तु के अंदर लेकर जाता हूं हुआ हुआ बजरंगी, अपना काम हो गया, दूम के तुकर तोड़ दो, तभी इसका शक्तिशाली चुम्बत्यक शेत्रा खत्म होगा चलो, सबको देख के आते हैं अरी वाग, अठीक हो गया अरे वागकुश, तुमने तो सच में कवाल कर दिया तो इसी बात पर एक सेलफी हो जाए चीज मास्षब और ईसी बात you चीज़ाए कर दो खिरो चीज झाल झाल